अगर आप एक महिला हैं और आप अपने चेहरे पे होने वाले बालों से परेशान हैं, यानी कि आपके चेहरे पर हेयर ग्रोथ बढ़ गई है, पहले ग्रोथ कम थी लेकिन अब धीरे धीरे बढ़ रही है, तो क्या क्या वो कारण है और किस तरह से आप चेहरे के बालों से छुटकारा पा सकते हैं, तो इस वीडियो को आपको अंत तक जरूर देखना है। ये वीडियो आपके लिए है। तो मैं dr.lalit kasana इस वीडियो में आपको बताऊंगा unwanted हेयर्स के बारे में। चाहे आप मेल हैं फीमेल हैं, अगर आप मेल भी हैं और आपको चेहरे पे बहुत ऊपर तक बियर्ड आती है, बहुत ऊपर तक बाल आते हैं और आप चाहते हैं कि वो परमानेंटली खत्म हो जाएं, तो मैं आज आपको बताऊंगा laser ट्रीटमेंट के बारे में। और ये वीडियो खास इसलिए होने वाली है क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि वो कौन-कौन सी नई टेक्नोलॉजीज हैं या वो कौन-कौन से ऐसे तरीके हैं जिनसे आप अपने unwanted hair को हमेशा के लिए खत्म कर सकते हैं। और ये वीडियो खास होने वाली है इसलिए क्योंकि मैं आपको बताऊंगा वो सारे के सारे मिथ्स, वो सारे के सारे फैक्ट्स कि क्या हेयर laser से खत्म हो सकते हैं और अगर खत्म होते हैं तो कितने परसेंट होते हैं। तो दोस्तों अब सबसे पहले बात करूंगा कि आखिरकार वो कौन-कौन से कारण हैं जिनकी वजह से चेहरे पर बाल आने लगते हैं और खासकर महिलाओं के लिए। तो सबसे पहले हेयर की ग्रोथ होना वो डिपेंड करता है मेल हार्मोन्स पे, जो कि है टेस्टोस्टेरोन। अब कुछ कंडीशंस ऐसे होती हैं जिनमें इंटरनली ही फीमेल्स में मेल हार्मोन ज्यादा बनने लगते हैं, जिसकी वजह से हमारे फेस पे जो है हेयर्स आने लगते हैं। अब वो कारण ऐसे क्या-क्या हो सकते हैं, वो कारण है एक तो हार्मोनल चेंजेस बहुत ज्यादा होते हैं, वो होते हैं पीसीओडी या पीसीओएस में, यानी कि पॉलीसिस्टिक ओवेरियन डिजीज या पॉलीसिस्टिक ओवेरियन सिंड्रोम। ये जो ओवरीज हैं उनमें सिस्ट होने के कारण हमारा जो एक मैकेनिज्म है, जो हार्मोन्स नेचुरली बनते हैं वो डगमगा जाते हैं, जिसके इम्बैलेंस होने के कारण फेस पे एक्ने और साथ के साथ हेयर ग्रोथ बढ़ जाती है। कई बार हिर्सुटिज्म होता है, जो अनुवांशिक एक तरह की बीमारी है जिसमें महिलाओं में पुरुषों की तरह चेहरे पर बाल आने लगते हैं। या कई बार मैं पहले भी कई इस टॉपिक पे वीडियो बना चुका हूं कि अलग-अलग तरह के स्टेरॉइड लगाने के कारण या फिर चेहरे पे गोरापन पाने के चक्कर में हम अलग-अलग तरह की क्रीम्स लगाते हैं जिनकी वजह से चेहरे पे जो है हेयर्स वो बढ़ने लगते हैं। तो ये बहुत ज्यादा जरूरी है कि आपको गोरापन पाने के चक्कर में तो कभी भी किसी की सलाह के बगैर आपको कुछ लगाना ही नहीं है। और अगर आपको सही सलाह चाहिए तो हमेशा मैं आपको बताता हूं कि आप हमारे क्लिनिक पे कॉल करके अपनी स्किन और हेयर से रिलेटेड किसी भी समस्या के लिए आप हमसे संपर्क कर सकते हैं, और वो भी बिल्कुल फ्री, कोई कंसल्टेशन चार्जेस नहीं होता है। तो मैं बात कर रहा था कि ये भी एक रीजन है, तो पूरी तरह से आपको जो है कभी भी बिना किसी सलाह के कोई भी कॉस्मेटिक्स या इस तरह के प्रोडक्ट यूज नहीं करने हैं। ये भी एक कारण होता है आपके चेहरे पे बालों की ग्रोथ करने का। और भी कई कंडीशंस हैं, कई जैसे कि कई बार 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 हम आ, बहुत ज़्यादा वैक्सिंग कराते हैं, वैक्सिंग के कारण भी बाल बार बार टूट के नए बाल जब अंदर से ग्रो करते हैं तो वो बाल जो है पूरी तरह से जो है बनने लगते हैं। अब बात करूंगा मिथ्स के बारे में, यानी कि वो कौन-कौन से दुष्प्रचार हैं जिनको हम सोचते हैं कि भाई इनकी वजह से हमारे चेहरे पे बाल आ रहे हैं। सबसे बड़ा और जिससे आप बहुत एग्री होंगे वो है कि अगर फीमेल्स अपने चेहरे पे उन बालों को काटते हैं या फिर रेजर लगाते हैं तो बाल ग्रोथ बढ़ जाती है। नहीं, ऐसा नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि बालों को जब हम कट करते हैं तो वो कट करने पे बाल सिर्फ सुपरफिशियली कट हो रहा है, उसका हमारी रूट से, ग्रोथ से कुछ भी लेना देना नहीं है। हाँ, ऐसा जरूर होता है कि जब हम बाल को काटते हैं तो ऊपर से उसका जो एज है, यानी कि जो उसका कोना है वो शार्प हो जाता है, जिसकी वजह से वो चुभता हुआ फील होता है और हमको लगता है कि ये हार्ड हो रहा है। बट एक्चुअल में जब वैक्स कराते हैं तो वो हेयर पूरा का पूरा अंदर से बाहर निकल आता है और रूट अंदर से जब अंदर से जब ग्रो करती है, दोबारा जब ग्रो करती है तो वो पहले से ज्यादा मजबूत होती है। तो ये उल्टा है, बाल उखाड़ने से ज्यादा मजबूत होता है और कट करने से वो एज इट इज रहेगा। तो ये एक मिथ था जो आज मैंने रिवील आपको किया है। अब बात करेंगे वो कौन-कौन सी ऐसी टेक्नोलॉजीज हैं आज के टाइम पे जिनका प्रयोग करके या जिनका आप एज ए ट्रीटमेंट करा के अपने हेयर को पूरी तरह से हटा सकते हैं। तो इसमें सबसे ज्यादा एडवांस और सबसे ज्यादा मैं कहूंगा कि फेमस है डायोड। तो डायोड laser एक ऐसा ट्रीटमेंट है जिसको करा के आप अपने चेहरे पे होने वाली ओवर ग्रोथ को परमानेंटली खत्म कर सकते हैं। अब बात आती है कि खत्म कर सकते हैं, लेकिन कितना खत्म कर सकते हैं, क्योंकि ये एक ऐसा क्वेश्चन है जो हर किसी के मन में आता है और ये भी एक मिथ है कि लोग सोचते हैं कि laser hair removal कराने से आपके हेयर यानी कि आपके अनचाहे बाल हमेशा के लिए खत्म हो सकते हैं। नहीं, ऐसा नहीं है। मैं बात कर रहा हूं डायोड ट्रीटमेंट की। अगर हम डायोड ट्रीटमेंट करते हैं, हेयर रिमूव कराते हैं, तो एक तो इसमें सिटिंग्स लगती हैं कम से कम भी 6 से 7 सिटिंग, यानी कि आपको एक एक महीने के बाद आपको 6 से 7 सिटिंग लेनी अनिवार्य है, तब जाके आपके बाल कम होते हैं। कितने कम होते हैं? बाल कम होते हैं आपके ज्यादा से ज्यादा 60 से 70%, यानी कि वो जो बाल हैं 60 से 70% तक बिल्कुल आपके बंद हो जाएंगे और जो ग्रोथ आएगी वो बहुत ही पतले बाल होंगे। तो ये भी आपके अब समझ में आ गया। आपकी दो चीजें अब आपकी अभी तक समझ में आ चुकी हैं। एक कि बाल जो खत्म होंगे वो लगभग आपके जो है 60 से 70 परसेंट तक खत्म होंगे और एक बार में नहीं खत्म होंगे, उसके लिए आपको 6 से 7 बार laser कराना पड़ता है। कई केसेस में जिनको हार्मोनल चेंजेस बहुत ज़्यादा हैं उनको लगभग 10 से 12 सिटिंग भी देनी पड़ती हैं। इसका कोई फिक्स क्राइटेरिया नहीं है। laser हर इंडिविजुअल पे, हर एक व्यक्ति विशेष पर बिल्कुल अलग तरह से काम करता है। हर किसी में किसी किसी को जो है कई बार हमने 5 सिटिंग में देखा है कि बहुत अच्छे रिजल्ट मिल जाते हैं, कई बार हमने देखा है कि 10-10 सिटिंग में भी उतने अच्छे रिजल्ट नहीं मिल पाते जितने किसी दूसरे व्यक्ति को सिर्फ 5 सिटिंग में मिल गए। तो आप एक फिक्स को ये नहीं बता सकते हैं कि भाई laser का जो है 4 सिटिंग लगेंगी या 5 सिटिंग लगेंगी। तो अब मैं आशा करता हूं कि आपकी मन में, आपकी समझ में चीजें जो है सारी की सारी वो क्लियर आ चुकी होंगी। अब बात करेंगे एक ऐसे टॉपिक पे जो सोचते हैं, हाँ इससे पहले लेकिन मैं आपको बताना चाहूंगा कि वो और कौन-कौन से टेक्निक्स हैं जिनसे हम laser करते हैं। आजकल बहुत एडवांस आ गई हैं, कूलिंग थेरेपीज आ चुकी हैं और वो भी एक जरिया है बालों को जो है हटाने का। आईपीएल यानी कि इंपल्स पल्स लाइट पहले यूज होती थी, आजकल भी यूज होती हैं, बट आजकल डायोड laser hair removal को ज़्यादा प्रेफर करते हैं क्योंकि ये ज़्यादा लेटेस्ट टेक्नोलॉजी है और सिर्फ हेयर के लिए यूज होती है, तो इसलिए बहुत अच्छे इसके रिजल्ट आते हैं। दर्द, पेन कितना इसमें होता है, ये भी एक बहुत मतलब नॉर्मल आस्किंग क्वेश्चन है। तो बहुत ज़्यादा पेन नहीं होता है, बट हल्का सा पिंच टाइप का आपको फील होता है। और आजकल जो नई नई टेक्नोलॉजीज आ रही हैं उसमें पेन भी कम फील होता है, यानी कि अगर मैं सीधे शब्दों में बताऊं तो असहनीय पेन नहीं है, अनटॉलरेबल पेन नहीं है, आप उसको आराम से जो है बियर कर सकते हैं। तो पेन भी बहुत ज़्यादा नहीं होता है। और क्योंकि मैं अपनी वीडियोज कोई स्क्रिप्टेड वीडियोज नहीं बनाता हूं तो हो सकता है कि इसमें कुछ टॉपिक्स जो है वो छुट जाते हों। तो अगर आपके मन में भी कोई डाउट है, इसलिए मैं कहता हूं हमेशा आपके मन में कोई भी डाउट आ रहा है तो आप हमारे नीचे दिए गए नंबर्स पे कॉल करके कभी भी आप पूछ सकते हैं, और या फिर आप कमेंट में भी आप कभी भी जाके जो है कोई भी क्वेश्चन आपके मन में आ रहा है पूछ सकते हैं। तो ये तो बात हो गई हमारी कौन-कौन सी टेक्नोलॉजीज हैं, कौन-कौन से तरीके हैं या किस तरह से हम इसको रिमूव करते हैं, कितनी सिटिंग्स लगती हैं। तो सारे के सारे टॉपिक्स मैंने इस वीडियो में जो है क्लियर कर लिए हैं। अब एक चीज और जो मिथ है, तो दोस्तों एक सबसे बड़ा मिथ जो है वो ये है कि जब भी हम laser hair removal करते हैं, जो प्रोसीजर है, अभी मैं प्रोसीजर की बात बता रहा हूं, मिथ भी साथ के साथ बताऊंगा। जब भी हम laser hair removal करते हैं तो laser hair removal से पहले हमको बालों को रेजर से क्लीन करना पड़ता है कि जो एक्स्ट्रा हेयर हैं, एक्स्ट्रा जितने भी बाल हैं वो सारे के सारे हट जाएं। अब ये करना क्यों पड़ता है ये आपको समझ में आएगा कि किस तरह से डायोड या फिर और जो laser हैं वो किस तरह से वर्क करती हैं, उनका मैकेनिज्म क्या है और क्यों वो बालों को किस तरह से खत्म करती हैं। तो दोस्तों जो भी ये laser टेक्निक है ये लाइट वर्क करती है। laser जो है, laser एक इजी लैंग्वेज में समझाऊंगा, laser एक लाइट की तरह है जो हेयर की रूट के थ्रू जाती है, हेयर की शाफ्ट के थ्रू जाती है और उसकी जड़ जो है, जड़ को खत्म करती है। अब ये पर्टिकुलर वर्क करती है मेलानिन पर। मेलानिन होता है कलर जो हमारी सेल्स, जो मेलानोसाइट्स हैं वो बनाती हैं, तो ये सारी की सारी जो लाइट है उसको एब्जॉर्ब करती हैं। अब मेलानिन कहाँ है? मेलानिन है हमारे हेयर के कलर में, बालों के कलर में। तो वो उसको जो है रूट्स एब्जॉर्ब करती हैं और वो रूट एब्जॉर्ब करके लाइट को पूरा का पूरा अंदर से जो हेयर बल्ब है, यानी कि जो उसकी जड़ है, जड़ को खत्म कर देती है। अगर उस हेयर को हम ऊपर से नहीं हटाएंगे तो उसकी सारी की सारी एनर्जी ऊपर से उस जो हेयर्स हैं जो बाहर सरफेस के बाहर हैं, स्किन के बाहर हैं, उनको जलाने में खत्म हो जाएगी। आपको दर्द फील होगा लेकिन अंदर कोई भी इफेक्ट नहीं होगा। जब हम रेजर से बिल्कुल सरफेस से उसको रिमूव कर देते हैं तो पूरी की पूरी एनर्जी अंदर जाती है और वो हेयर को खत्म कर देती है। तो मिथ ये था कि अगर हम जब भी हम कभी रेजर यूज करते हैं तो हर किसी पेशेंट का भी होता है कहीं डॉक्टर आप इसको रेजर को यूज कर रहे हैं तो इससे बाल तो नहीं बढ़ जाएंगे। इसीलिए इस टॉपिक को बताने से पहले भी मैं एक बार क्लियर कर चुका हूं आपको कि ऐसा नहीं है, ये सिर्फ एक मिथ है। अगर आपको अच्छे रिजल्ट चाहिए तो आपको रेजर से क्लीन करना ही पड़ेगा और मैं हंड्रेड परसेंट श्योर हूं कि उससे एक परसेंट भी आपके बालों की कोई इफेक्ट मोटाई पर नहीं पड़ता है कि बाल मोटे हो जाएंगे, कटने से हार्ड हो जाएंगे। ये एक प्रोसीजर है जो करना पड़ता है। तो ये एक बहुत बड़ा मिथ मुझे लगता है आपका क्लियर हुआ होगा। इसके बाद बात करूंगा एक ऐसे दुष्प्रचार या मिथ के बारे में जो लोग सोचते हैं कि यार ये तो बिल्कुल मतलब ये मैं बोलूंगा कि ये सबसे बेस्ट कंट्रोवर्शियल मिथ होता है जो लोग इंटरनेट पे कहीं भी पढ़ के हमको बोलते हैं कि डॉक्टर laser से कहीं कैंसर तो नहीं होगा। नहीं होगा। जो मैंने आपको इससे पहले समझाया था कि laser जो वर्क करता है वो वर्क करता है सिर्फ मेलानिन पर, यानी कि वो सिर्फ वर्क करता है आपकी जो ब्लैक सेल्स हैं रूट की जो हैं सिर्फ उन पर। इसके अलावा वो आपकी स्किन पे भी कोई इफेक्ट नहीं डालता है। तो laser से कोई किसी तरह का कैंसर वगैरह बिल्कुल भी नहीं होता है और ना ही laser का आपकी स्किन पे कोई इफेक्ट होता है। उसका इफेक्ट अगर laser hair removal के लिए है तो उसका इफेक्ट होगा सिर्फ और सिर्फ हेयर पर। वो वर्क करेगा सिर्फ और सिर्फ हेयर की रूट्स पर। इसीलिए पहले क्या होता था, पहले जैसे जो हीट वाली जो मशीन्स होती थी या अलग-अलग तरह के laser होते थे, उनके भले ही हो सकता है उस टाइम पे स्किन पे कोई बैड इफेक्ट्स होते हों, लेकिन आज के टाइम पर इतनी ज़्यादा एडवांस टेक्नोलॉजीज हैं कि हेयर रिमूवल के लिए अलग तरह के laser हैं, टैटू रिमूवल के लिए अलग तरह के laser हैं, स्किन लाइटनिंग के लिए अलग तरह के लेजर्स हैं, स्किन ब्राइटनिंग के लिए अलग तरह के लेजर्स हैं। तो इसीलिए हाँ, आपका चयन बहुत ज़्यादा जरूरी है कि आप ऐसे ही नहीं है कि आप कहीं भी जाके कुछ भी जो है किसी से भी करा लो। आपको समझना पड़ेगा कि जहां आप ट्रीटमेंट करा रहे हैं वो जगह कैसी है या वो टेक्नोलॉजी किस तरह की यूज कर रहे हैं। अदरवाइज laser बिल्कुल पूरी तरह से 100% सेफ हैं और किसी तरह का भी इनसे कोई मतलब प्रॉब्लम नहीं होती है। तो आशा करता हूं कि ये वीडियो आपको बहुत अच्छी लगी होगी। और इसके अलावा कोई किसी तरह की आपको कभी भी स्किन और haircare से रिलेटेड किसी तरह की भी जानकारी चाहिए, कोई सुझाव चाहिए, आप ऑनलाइन कंसल्टेशन चाहते हैं, आप मुझसे बात करना चाहते हैं, मेरी टीम से बात करना चाहते हैं, तो आप हमारे नीचे दिए गए नंबर्स पे कॉल कीजिएगा। या फिर अगर आप, क्योंकि आजकल कॉल्स बहुत ज़्यादा होते हैं तो कॉल कई बार आपके क्वेश्चंस का हम आंसर कॉल पे नहीं कर पाते हैं, कॉल रिसीव नहीं कर पाते हैं, तो ये जो व्हाट्सएप नंबर है आप व्हाट्सएप पे कॉल कर सकते हैं। या फिर हमारी वेबसाइट है www.thedoctorscard.com, जहां पे आपको वर्ल्ड के बेस्ट प्रोडक्ट्स आपको मिलेंगे। वहां से जाके आप प्रोडक्ट्स को ऑनलाइन बाई कर सकते हैं जिनकी ऑथेंटिसिटी 100% है। और साथ के साथ अगर आपको चाहिए कि आप उनको घर बैठे ऑर्डर करना चाहते हैं तो आप वहां से उनको आप ऑर्डर भी कर सकते हैं। या फिर अगर आपको चाहिए कि नहीं भी हमें तो पूरा एक स्किन का स्किन केयर एक रूटीन बनाना है, या आपको कोई भी मुहासे की प्रॉब्लम है, बाल झड़ रहे हैं, आपके चेहरे पे झुर्रियां हैं और उनके लिए आप प्रॉपर ट्रीटमेंट आपको चाहिए, तो आप हमारी टीम से बात कर सकते हैं। हमारी वेबसाइट दोबारा बता रहा हूं www.thedoctorscard.com पे आप जाएंगे तो वहां पे एक फॉर्म ओपन होगा, उसको आप फिल कीजिएगा फ्री ऑनलाइन कंसल्टेशन का। वहां से जाके हमारी टीम आपको खुद कॉल बैक करेगी और आपको मेडिसिन बताएगी जिनको आप घर बैठे ऑर्डर कर सकते हैं। तो मैं dr.lalit kasana आपके साथ इसी तरह से बना रहूंगा। तो मेरी वीडियोस को प्लीज ज्यादा से ज्यादा आप शेयर करें। धन्यवाद।